कर्चा बार्वी की अर्थिसास की किलास में आपका बहुत-बहुत स्वागत है बच्छों अपन बेटा मुद्रा पढ़ गए थी अध्याथ चेह ना?मुद्रा मुद्रा कआ अर्थ कार्म और पूर्थ तो आज बेटा आपन पढ़ेंगे मुद्रा में वैधानिक परिवासा है तो वैधानिक परिवासाओं के अंदर बेटा आपन पढ़ेंगे मुद्रा की वैधानिक परिवासा क्या होती है वैधानिक पतलब जो मुद्रा राच के सिद्धान्त पर आधारित होती है उसे इसलिए वैधानिक परिवासा कहते हैं की मुद्राइदानिक मानतायों का कोई महत्व नहीं दिया गया है तो मुद्रा की परिवासा है उसमें वैधानिक मानता को कोई महत्व नहीं दिया है लेकिन आधुनिक यूग में कोई भी बस्तु सरकारी स्वीकती के विना मुद्रा के रुप में स्वीकार नहीं की जाती तो मुद्रा की वैधानिक परिवासा है तो सबसे पहले अब मुद्रा वैधानिक दश्टी कोर से भी मुद्रा की परिवासा दी जाती है मुद्रा की वैधानिक परिवासा है बेटा तो मुद्रा की वैधानिक परिवासा है मुद्रा अगर जो मुद्रा है वो राज्य और सिध्धान्द पर क्या है? आधारिस होती है इसलिए इनको वैधानिक परिवासा भी कहते हैं आधुने की उप में कोई भी भस्तु सरकारी स्विक्रिती के बिना मतला है अब कोई भस्तु आप खरी दोगे तक आपको पस मुद्रा नहीं होगी और सरकारी स्विक्रिती नहीं होगी तो आपको से मुद्रा के रूप में स्वीकार नहीं की जाती इसके बाद है बेटा मुद्रा जो है उसकी परिभासा है तो इसमें प्रतिपात को ने अतला जर्मनी के जो राइटर है मतला प्रपोसर है नैप उन्होंने नैप था बेटिस अर्थसास्त्री हर ले यह दो अर्थसास्ती है उन्होंने वैधानिक परिभासाएं मुद्रा की वैधानिक परिभासाएं दी है तो उसमें कौन की नैप की परिभासा है बेटा तो वैधानिक द्रश्टी कौन से मुद्रा की परिभासा दी जाती है बस्तू मुद्रा में मानी जा सकती, मतलब जब कोई सरकार, मतलब आप देखना नूर्ड भी बिना सरकारी भारा सरकारते द्वारा ही फोटो को क्या लेती है उसके बाद है नैप-णैपनी परिवासा दी है तो कोई भी बस्तु राचिद्वारा मुद्रा गोशित की जा सकती है उसे क्या कहते हैं मुद्रा कहते है, एक परिभासा है बीटा, अगर पूछा जाए, एक नमबर और दो — करनी मपरर होते हैं अगर उसमें पूछा जाए कि वयधाणिक परिभासा देंगे, तो आप एक लात के परिभासा Ayyu easy , सबन जो मुद्रा है उसके विदी ग्राह स्विकार करने के साथ लेखे की इकाई को भी माना जाता है जिसका अर्थ सभी प्रकार की कीमोंतों का हिसाब हडना होता है उसका हाडले इन्होंने ये एक जर्मन के विटेस अर्थ सास्त्री है उन्होंने परिवासा दी है तो उन्होंने विदी का स्विकार किया है मुद्रा को और साथ ही कहा है लेके की इकाइब को विमाना में जिसका अर्थ सभी प्राकार की घीमत मताब अपन कोई वस्तुथी जब कीमत चुकाते हैं हर वस्टू की कीमत होती है, तो उन्होंने इसे कीमतों का हिसाब रखा जाए, और फिर बरतमान युग में मुद्रा का चलन कैसा है, मुद्रा का चलन आज की देखें तो बहुत है, मुद्रा नेप ने परिवासा को उच्छित रूप से क्या किया है, प्रतीत किया है, और नेप की परिवासाओं की कुछ अलोजना भी है बेटा, तो अलोजना है वो एतहासिक द्रस्टी से नेप की परिवासा कैसी है, तत्य प्रूंद नहीं है, और उसे उन्होंने समान ने द्वारा बस्तू को मुद्रा स्विकार किया है, और राज्य द्वारा गोशित नहीं कि जा गया है, यह है, आवश्य नहीं, फिर है बेटा, उसके बाद आप पढ़ोगे, उचे द्रस्टी में आधुनिक विचार की परिवासाओं, तो मुद्रा, क्योंकि मुद्रा का चलन सरकार का दाइट है, मतलब जो मुद्रा का चलन है, वो किया किसका दाइट है, सरकार, क् की, नोटों का निरिकमन, मतलब कौन करता है, सरकार करती है, राज की सहमती, मतलब जो मतलिक किसका दाइट है, सरकार, सरकार के दाद त्वारा ही, नोट पत्ला मतल चलन है, और अगर सरकार ने, उसकी स्विकिती समाप्त कर दी इसे 500 की नोट की उन्होंने स्विकिती समाप्त की तो अब वो चलन में नहीं है वो नोट फिर चलन में नहीं रहेगा क्योंकि उसको सरकार ने क्या कर दिया है निरस्त उसकी जो स्विकिती है वो समाप्त कर दी और मुद्रा का मही पर क्या होता है समाप्तू जाता है फिर उचे द्रश्टी कोड से अत्वा आदूनिक विजारधारा की परिवासा तो प्रफोर्शल मार्शल ने परिवासा दी है एक प्रफोर्शल मार्शल की परिवासा है मार्शल की परिवासा है कि मुद्रा उन सभी बस्तू का समावेस है जो किसी समय या इस्थान पर बिना किसी संद्रे से और बिना किसी जाचपड़ता से बस्तू और सेवां को खरीदने और भुक्तान करने के लिए क्या है साधन के रूप में स्रिकित है तो ये प्रप्रोशर मार्शल की परिवासा है तो मुद्रा उन सभी बस्तू का समावेस है समावेस है मतलब आप बस्तू का मुद्रा से कर सकते हैं सभी बस्तूं को खरीद सकते हैं तop जो आप उनका इसा circular की परिवासा मुद्रा के परिवासा है मंत्रा का द्रश्टी कोड़ है तो मुद्रा का आर्थिक विकास किसे संभा हुआ सरकार के द्वारा पिर प्रपोसर चेटाला ने एक अनुसार मुद्रा की परिवासा दी उचित परिवासा दी उन्होंने कहा कि मुद्रा किसी आर्थिक प्रणाली को मुद्रा का केवल मौलिक कारे हैं मतलब आर्थी प्रणाली जो आर्थी विकास होता है काय के माध्यन से होता है मुद्रा के माध्यन से होता है बस्तु तथा सेवाओं को सरल बनाना आपके पास मुद्रा है आप किसी भी बस्तु को खरीद सकते हों सेवाओं को सरल बना सकते हो बास्ता में मुद्रा के लेंदेन को इतना सलल बनाना है कि उत्पादन को जितना भी माल बने और नीमित रूप से उसको उभ्भोकता के पास पहुंच सके मतलब जो भी उप्भोकता हो अपन कोई बस्टू का उत्पादन करें तो वो नीमित रूप से उभ्भोकता मतलब आना और जाना तो अगर आप बहुकता के लिए बस्टू है तो उससे क्या बनेगी आपकी जो क्राई सकती है वो क्राई जो है वो निरंतन क्या रहेगा बना रहेगा उसके बाद है बेटा कि यहां पर अतिक उदार दिश्टी कोड की परिभासा भी दी है गहीं दूसरी ओर हाडले विदर्स और उसके बाद आदी बस्टू में मुद्रा का दर्जा कैसा है तैयार किया और मुद्रा का कारी भी उन्होंने प्रतिपादिक किया तो मुद्रा के कारों का प्रतिपादन प्रफोसर कीलन ने मुद्रा कैसा रहता है चलता रहता है इस प्रकार मुद्रा आदूनिक मुद्रा और वांडी जी का कारी भी करती है प्रफोसर कीलन ने मुद्रा के कारी का क्या किया प्रतिपादन किया और निम्डिकित रूप से इसको क्या किया प्रस्तू किया तो सबसे पहले है मुद्रा का प्राथ्मिक कार फिर दूसरा है हुद्रा का गौण या सहायक कार कि दूसरा हो गया गौण और सहायक कार और तीसरा होगा पेटा अकस्पिक कार आकस्मिक कार तो मुद्रा की या आप क्या देखने हो बेटा कार तो इसा हो गया आकस्मिक कार और चौथा आएगा बेटा अन्य कार प्रकार कीलन ने नेमिकरित रूप से चार कारों को क्या खिया है प्रस्तुत किया है पहला है प्रात्मिक कार दूसरा है अगर प्रश्ण में पूछा जाए, मुद्रा के कितने कार है, तो आपको लिखना है, मुद्रा के चार कार है, तो प्रात्मिक कार, पहला हो गया प्रात्मिक कार, मतलब उसके माध्यम में आएगा बेटा, बिनी में अमूले का मापन, उसके बाद हो गया बेटा, सहायक कार, त मुद्रा एक ऐसी बस्तु है जिसके विष्चित रूप से विनीमय का माध्य, सबसे पहला विनीमय का माध्य मतलब एक रात्मिक कार्य हो गए, फिर मूल्ल का मापक, यह एक क्रकार से मूल्ल का मापक है और रिड़ों के अंतिम बुक्तां तथा मूल्ल के संचय के साधन के रूप में स्वतंत्र और सामाल में रूप से इसको क्या क्रिया जाता है, स्विकार किया जाता है तो ये मुद्रा के कारी के अंतरगत आ गया है एक परिभासा के अंतरगत इसमें आया बेटा आपको विल्कुल सरण परिभासा है मुद्रा की परिभासा में अगर आप लिखना चाहो मुद्रा एक ऐसी बस्तु है जिसमें विस्लित रूप से विनीमय के मार्ध्यम और मूल का मापन और रणों के अंतिम भुकतान के मूल के संचय के साधन के रूप में से सामान रूप से क्या किया जाता है? सुईकार किया जाता है तो सबसे पहले लेंगे प्राट्मिक कार के अंतरगर तो सबसे पहले आएगा विनीमय का ये प्राट्मिक कार के अंतरगर आएगा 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 प्राट्मिक कार के अंतरग यह बिया आपका पिल्मे का मात्रा दूसरा है मुल्य वाह्टो आपका मुल्यो का मात्राइब मुद्राइब क्या करपा है लिए मुल्य मात्राइब मुल्यो का मात्राइब तो यह सबसे पहले प्राइब काली के अंतरगत आपका यह आ गया और इसके अंतरगत आप पढ़ेंगे विनीमे का मात्राइब और मुल्यो का मात्राइब तो विनीमे का मात्राइब मुद्रा का सबसे महत्पूर कार है विनीमे का माध्या अत्ता बस्तू के विनीमे आप कोई बस्तू का सबसे पहले उत्पादन करोगे उसके लिए सबसे चलूरी है विनीमे तो मुद्रा में विनीमे का माध्यामकार बस्तू के विनीमे और अर्थिवबस्ता की कटनाईयों को समाप्त कर दिया कर आपको भी बस सब्सक्राइल करोंगे फिर उसको बजार मिला तो विनीमय के लिए आएगा तो यह हो गया अपका प्राथमिक कारे का अपसे पहले सब्सक्राइल को सब्सक्राइब होता होता है मुद्रा के कारण मनुश्यों को अलाग समय पर वैक्तियों की खोज और ऌट तो विनिमे के लिए जो बस्तू होगी तो अपन बस्तू को क्या करते हैं स्वीकार करने के लिए क्या है तैयार है और सबसे पहले मनुस्तू के पास फरता मुद्रा क्या होना चाहिए। मुद्रा के लिए का महत्- typical& सरल और सहज बना दिया है पुद्र πα्रण विन्यमर के मात्यम से किख्री तो इसके बाद आपको इसके बाद आ को मुद्रा के क्या काल उता मुद्रा के परीभासा मुद्रा का अर्थ अधर आपको प्रेशन पोचे जाएं जैसे तो आपको एक नंबर दो नंबर को इसमें मुत्रा के क्या कार्य है तो आपको देखना कोड़ेगा पहले पिता एक प्रेशन है मुत्रा मुत्रा की परिभासा पुंद्रागी परिंगाचा अपो और पुंद्रागी प्रगाः एम कार तो मुद्रा के कितने कार नहीं है आपको मैंने बताया आपको एक मुद्रा की परिंगाशा लिखनी है मेटें दो दो नंबर के छोट छोटे प्रशन आते हैं मुद्रा के कितने प्रकार होते हैं मुद्रा के अधार के कितने आधार पर परिंगाशाएं दी गई है तो प्राक्रते के अधार पर और रिस्टार के अधार पर दो प्रकार से परिभास आधी तो आपको Question के Answer लिखने हैं तो मुद्रा की परिभासा बताइए और मुद्रा के प्रकार एवन कारी को लिखेए धन्यवाद बैच्चो